नमस्ते दोस्तों, नमः शिवाय। आज मैं फिर से आ गई हूँ एक और रेसिपी के साथ। तो रेसिपी को पूरा देखिएगा, बहुत ही अच्छा पालक दाल बनाया था मैंने। और अगर पसंद आए तो लास्ट में लाइक करना भूलिएगा नहीं प्लीज़। तो देखिए, सबसे पहले मैंने लिया है एक कप छोटे से कप से अरहर की दाल और उसका हाफ़ क्वांटिटी मैंने लिया है उड़द की दाल। दोनों को पानी डाल के और भिगो के रख देंगे थोड़ी देर तक, ईज़िली गल जाता है फिर। और तब तक हम पालक साफ़ कर लेते हैं। तो ये पालक देखिए, ये पालक बहुत कम लोगों ने देखा होगा। एक्चुअली गांव में यही वाला पालक ज़्यादातर लोग खाते हैं, तो इसको हम बोलते हैं देसी पालक और दिल्ली में इसको कश्मीरी पालक बोलते हैं लोग। बट ये हमेशा नहीं मिलता है, इजीली अवेलेबल नहीं होता है, बट ये अच्छा होता है, एक्चुअल पालक यही है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कैसे साफ़ करना है इसको। देखिए, चूँकि दाल में डालना है तो सिर्फ जो सॉफ्ट सॉफ्ट पत्ते हैं ना उसको निकाल लेना है इस तरीके से। और अगर हम साग बनाते तो थोड़ी डंठी भी रख सकते थे, बट दाल में डालना है तो इस तरीके से सारे पत्ते अलग निकाल लेंगे। देखिए मैंने सबको कट करके धो के स्ट्रेनर में रख लिया है। और अब हम लेंगे कुकर, और कुकर में सबसे पहले मैं डाल रही हूँ पालक, और उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें ये जो दोनों दाल मैंने भिगो के रखा था ना उसको मैंने धो लिया है। तो ये दोनों दाल भी डाल देंगे हम इसमें। और बहुत ही बढ़िया बना था, बहुत ही शानदार। और ये मैंने लिया है दो टमाटर, टमाटर भी देसी है। तो टमाटर को ऐसे रफली चॉप करके और दाल में हम डाल देंगे। उसके बाद हम डालेंगे इसमें स्वादानुसार नमक, नमक ध्यान से, और उसके बाद हम डालेंगे हल्दी। नमक ध्यान से इसलिए कि देखो नमक ज़्यादा हो जाता है तो चीज़ ख़राब हो जाती है। मैंने थोड़ा सा हींग भी डाला है इसमें। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें पानी। पानी आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से डालिए। फिर मैंने इसको गैस पे चढ़ा दिया है। अब हम इसमें लगाएंगे पाँच सीटी, या नॉर्मल जो भी दाल बनाते हैं आप तो जितना सीटी लगाते हैं आप लगा लो। और उसके बाद ना हम प्रेशर खुद ही रिलीज़ होने देंगे, निकालना नहीं है प्रेशर। तो देखिए मैंने पाँच सीटी लगा ली थी और ये देखो दाल हमारी पक गई है। बट अभी इसमें बहुत ही अच्छा तड़का जाएगा। तो ये देखो, अब एक और बात है कि दाल देखने में ना थोड़ी सी पतली दिख रही है, तो इसके दो रीज़न हैं। पहला तो ये कि ये वाला दाल ना उड़द की दाल है, तो जैसे थोड़ा सा ठंडा होगा ना बहुत गाढ़ा हो जाएगा। और सेकेंडली हमारे घर ज़्यादा गाढ़ा दाल कोई खाना पसंद नहीं करता है।
तो देखो मैंने फ्राइंग पैन चढ़ा लिया है, इसमें लिया है सरसों का तेल। और तेल गर्म होने के बाद मैंने डाला है और ये एक चम्मच से थोड़ा सा कम है जीरा। उसके बाद मैंने ये थोड़े से अदरक के टुकड़े लिए हैं, जूलियन कट कर लिया था। उसके बाद मैंने चार हरे मिर्च ली थी, बड़े बड़े टुकड़े में कट कर लिया था। उसके बाद मैंने दस बारह लहसुन की कलियाँ काटी थी, उसको डाल दिया, करी पत्ता डाल दिया। और अब मैं एक प्याज ली थी मीडियम साइज़, उसको डाल रही हूँ। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नमक यूज़ किया है, बट आप नमक तभी डालें जब अगर आपको लगे कि नमक की रिक्वायरमेंट है। अगर पहले से नमक आप अच्छा खासा क्वांटिटी में डाले हैं तो यहाँ डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसको खूब इत्मीनान से अच्छे से भूनेंगे, देखिए भुन रहा है और ब्राउन होने तक भुनेंगे इसको हम। उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा इसमें भी हींग डाल रहे हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी, जब प्याज भुन चुका है तब। गैस का जो फ्लेम है वो हमने कम कर दिया है। और लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ता और इसको भी थोड़ी देर हम भून लेंगे। और आप देख सकते हैं अब मैंने गैस कर दिया बंद। और प्याज आप देखो कितना अच्छा एकदम ब्राउन हो गया है। गैस बंद करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी, मतलब आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। बंद करने के बाद इसलिए डाल रही हूँ कि एक तो ऑयल बहुत गर्म है तो ये हो जाएगा इसमें, और सेकेंडली ना लाल मिर्च का जो पाउडर होता है ना वो बहुत जल्दी जल जाता है, इसलिए मैंने लास्ट में डाला। उसके बाद इस तड़के को हम डाल देंगे दाल में। और मैं वेट नहीं कर सकती, बाद में काफ़ी गाढ़ी हो गई थी ये दाल, बट अभी जैसा दिख रहा है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो देखो तड़का डाल के खूब अच्छे से इसको चला देंगे घोंटते हुए, ताकि सारी चीज़ें ना आपस में अच्छे से मिल जाएं। और ये देखो ये हमारा परफेक्ट पालक दाल, या फिर आप कह सकते हैं कश्मीरी पालक दाल बन के रेडी है। और ये देखो जी, हमें ना बहुत गाढ़ी दाल पसंद नहीं है, कंसिस्टेंसी ऐसे ही चाहिए होती है। तो देखो मस्त बना है और बहुत ही स्वाद बना था। इवन मेरे बेटे ने सब्जी नहीं खाई, मैंने बोला बेटा सब्जी क्यों नहीं खा रहे हो, तो बोला मम्मा ये दाल सब्जी जैसा ही है। तो वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, भूलिएगा नहीं।